नमस्कार साथियों मेरा नाम जितिंद्र कुमार है और आप सभी का आई कुमार जीतु होनलान अकैडमी में फिर से स्वागत है दोस्तों हमारी आज किलास पर हम पढ़ने वाले हैं हम कारक चिन्नों को पढ़ेंगे जिने हम क्या बोलते हैं कारक चिन्नों को परसर्ग भी बोलते हैं और परसर्ग बोलने के साथ साथ हमेने विवक्ति चिन्न भी बोलते हैं हम बात करेंगे कारक चिन्नों की कारक चिन्नों पढ़ने से या फिर जो हम सीखेंगे आज उसके द्वारा हम और किसकी स्टोपेक को कबर कर सकते हैं तो जैसे हम बाकी असुद्धी सुद्धी वाला चेप्टर पढ़ेंगे जो कि हमारा एक नम्मर का पूछा ही पूछा जाता है हर एक्जाम में तो वो किसे सीखेंगे हम तो वो उसकी साहिता से कारक चिन्नों की साहिता से हम उसको भी सीखेंगे अगर हम बात करें समास की तो समास को भी अगर हम सीखेंगे पढ़ेंगे तो वो भी किसकी साहिता से सीखेंगे कारक चिन्नों के द्वारा ही सीखा पढ़ा जाएगा तो हम आज की class में start करने वाले हैं कारक चिन, तो आईए सिखते हैं कि क्या होते हैं कारक चिन, अगे डालते हैं हम कारक चिन, और कारक चिननों को और क्या बोला जाता है, तो इन्हें हम परसर्ग भी बोलते हैं, और परसर्ग बोलने के साथ और क्या बोला जाता है इन्हें, त जो हमारे कारक्चिन है, हम इसको पैचानते कैसे हैं, कैसे पैचानेंगे, अगर कोई भी बाग की लिखा होगा, तो हम पैचानेंगे कैसे कि यही कारक्चिन होते हैं, अपर यह कारक्चिन नहीं होते हैं, तो जैसे, अगर मैंने लिखाया, संस्कृत में लिखता हूँ में राम रावड हातवन इसका ये संस्कृत का बाक्य है किसका बाक्य है ये संस्कृत का बाक्य है हमने संस्कृत में लिखा राम रावड हातवन इसी बाक्य को अगर मैं हिंदी में लिखता हूँ तो कैसे लिखोंगा इसको लिखा जाएगा राम ने रावड को मारा ये किसमें लिख दिया मैंने तो ये लिख दिया मैंने किसमें हिंदी में लिख दिया ठीक, अब हम पैचानेंगे इस बाकी में जो कारक चिन है वो क्या हुए हैं संग्या और सर्वनाम सब्दों से कैसे हैं छिपे हुए हैं यानि संस्कृत बारे बाके में जो हमारे कारक चिन है वो संग्या और सर्वनाम में कारक चिन छिपे रहते हैं यानि संग्या और सर्वनाम में क्या होता है संस्कृत में कारक चिन छिपे रहते हैं वो छिपे रहने की कारण ही हम संस्कृत बासा को क्या कहते हैं मतलब जुडाव रहते हैं छिपे रहते हैं योग रहता है तो क्या हो जाता है संस्कृत किस प्रकार की वासा हो जाती है हमारी योगात्मक वासा कहलाती है अगर हमसे ये कुशन पूछे भी लिया जाए कि संस्कृत हमारी कैसी वासा है तो संस्कृत हमारी योगात्मक वासा है क्यों योगात्मक वासा है हमें समझ में आ गई की होगा तो बहसा हम क्यों बोलते हैं क्योंकि किसी भी बाक्य में हमारे में क्या होता है कि जो कारक चिन होते हैं वो संग्या और सर्म नाम में छिपे रहते हैं वहीं पगर हमें हिंदी की बात करते हैं अपनी तो ये क्या हो जाएगा हमारा राम ये हो जाएगा हमारा क्या करता कहलाएगा ठीक ये क्या हो जाएगा करता ने क्या हो जाएगा ने हो जाएगा हमारा क्या कारक्चिन हो जाएगा कारक्चिन बात करें हम रावड की तो ये क्या होता है हमारा ये करम हो जाएगा क्या हो जाता यह हमारी क्या क्रिया क्रिया हो जाती है अब हमने देखा जो हमारा हिंदी वाला सेंटेंस है हिंदी वाला जो बाक क्या है हमारा इसमें जो कारक्चिन आ रहे हैं वो क्या हो रहे हैं अलग दिखाई दे रहे हैं हमें ठीक इसमें क्या हो रहा होता योग हो रहा था, इसमें कैसा हो रहा है, बियोग हो रहा है तो हिंदी हमारी किस पकार की भासा हो जाएगी हिंदी हमारी बियोग आत्मक भासा हो जाएगी बियोग आत्मक भासा हमने जाना कि हिंदी हमारी बियोग आत्मक भासा क्यों हो गी क्योंकि इसमें जो कारक चिन है संग्या और सर्बनाम सब्दों से छिपे हुए नहीं है बलकि अलग होकर लिखे गए है ठीक है तो हमारा ये क्या हो जाएगा हमारा हिंदी कैसे हो जाएगी ब्योगातमक बासा हो जाएगी और संस्कृत की बात करते हैं संस्कृत की स्पकार की बासा हो जाएगी संस्कृत हमारी ये योगातमक बासा हो जाएगी हमने जाना कि कारक चिन्नों को हम कैसे पैचानते हैं कैसे हमने देखा कि जो हमारा संस्कृत वारा बाक के था उसमें कारक चिन्न हमारे कैसे थे चिपे हुए थे और जो हमारा हिंदी वाला बाक्य है इसमें क्या है हमारे कारक चिन्नों का ब्योग हो गया है यानि किसी भी संग्या और सरणाम सब्दों से चिपे हुए नहीं हैं हम क्या कर सकते हैं इन्हें पैचान सकते हैं देख सकते हैं अब हम बात करेंगे इसके बाद कि कारक चिन नों की परवासा क्या होगी क्या लिखेंगे हम तो हम लिखेंगे लिखेंगे आप सभी लोग मेरे साथ कि ऐसे सब्द ऐसे सब्द जो संग्या या सरवनाम का क्रिया के साथ सम्मंद बताते हैं यानि ऐसे सब्द जो क्या बताते हैं संग्या या सरवनाम का क्रिया के साथ सम्मंद बताते हैं क्या कहलाते हैं हमारे कारक चिन कहलाते हैं जिने परसरग भी बोलते हैं और जिने विवक्ति चिन भी बोलते हैं अब हम जानेंगे कि जो हमारे कारक चिन है जो विवक्ति चिन है कौन-कौन से होते हैं या उनके प्रकार क्या-क्या है तो आप सबी दो लखिए कारक चिन्न के प्रकार या डालिए कारक चिन्न के भेद के भेद कितने भेद होते हैं तो कारक चिन्नों के आठ भेद होते हैं कितने भेद होते हैं आठ भेद होते हैं कौन-कौन से आठ भेद हैं करता कारक, करम कारक, करड कारक और कौन से होता है हमारा संपरदान कारक, अपादान कारक हो जाता है उसके बाद क्या आयता है संबंद कारक, उसके बाद कौन से आएगा अधिकरड कारक आएगा और अधिकरड कारक के बाद हम क्या पढ़ेंगे संबोधन कारक इस पकार से 8 कारकों के बेद हो जाएंगे तो हम जानेंगे कि हमारे जो कारक चिन है कारक होते हैं और कारक चिन कौन-कौन से होते हैं तो एक तरफ लिख लिजी आप क्या कारक और एक तरफ लिख लिख लिजी आप कारक चिन कारक और यहां लिखिए आप क्या कारक चिन पहले लिखते हैं कौनसा करता कारक करता कारक का जो कारक चिन होता है या ब्यवक्ति चिन होता है वो कौनसा होता है तो ने ठीक, दूसरा आता है हमारा करम कारक करम कारक करम कारक जो बिवक्ती चिन है वो कौन सा होता है को बात करते हैं अगले की करड कारक करड कारक का बिवक्ती चिन क्या होता है तो करता ने करम को करड से के द्वारा इसका चिन होता है से और क्या होता है के द्वारा बात करते हैं अपने चौते कारक की तो वो होता है करता ने करम को करण से के द्वारा संप्रदान संप्रदान कारक इसका चिन क्या होता है तो संप्रदान कारक का चिन होता है को या के लिए क्या होता है को या के लिए बात करते हैं अगले अपने कारक की तो सब्रदान कारक के बाद आएगा हमारा क्या अपादान कारक अपादान कारक और अपादान कारक का चिन क्या होता है तो इसका भी चिन क्या होता है से लेकर यह भाव कैसा होगा अलग होने का भाव होगा से अलग होने का भाव होगा ठीक, बात करते हैं अपने छटवे कारक की समंद कारक समंद कारक समंद कारक का जो चिन होता है कारक चिन वो कौन सा होता है तो काकी के काकी के या बात करें हम न, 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 इस प्रकार के कारक चिन होते हैं बात करते हैं सात्वे कारक की अधिकरड कारक अधिकरड कारक का जो ब्योक्ति चिन होता है वो कौन सा होता है मे या पर ये क्या ज़ता है ब्योक्ति चिन और इसके बाद आता है हमारा क्या आठमा आठमा आफ या रिख लीजिए कौन सा होता है हमारा आठमा सम्मोधन कारक सम्मोधन कारक इसका चिन क्या होता है विवक्ति चिन तो इसका होता है हे अरे ओ इसका कारक चिन होता है तो हमने कारक चिननों को जाना कि जो हमारा करता कारक होता है उसका ने होता है करम कारक का हमारा को होता है कारक्चिन क्रड कारक का हमारा कारक्चिन क्या होता है से या के द्वारक होता है संपरदान कारक का जो कारक्चिन होता है वो को या के लिए होता है अपादान कारक का जो कारक्चिन होता है वो से होता है उसमे अलग होने का भाह होगा बात करें हम सम्मंद कारक की तो सम्मंद कारक का जो कारक चिन होता है वो काकी के नानीने होता है बात करें अगर अधिकड कारक की तो इसका कारक चिन क्या होता है में या पर इसका कारक चिन होता है अब हम एक एक करके सब को डिटेल में समझते हैं पहला हेलेई डालेई आप सबी लोग कर्ता कारक उदार्ड सेथ समझेंगे यानि एक एक example देखे समझते हैं कि किस किस प्रकार से हम पैचानेंगे अपने कारकों को तो सबस्बाइल डालेई ला लेई आप क्या कर्ता कारक इसका जो बिवक्ति चिन्न होता है वो क्या पड़ाता हमने तो ने इसका क्या होता है बिवक्ति चिन्न होता है करता यानि क्या होगा यहाँ पे क्रिया या काम को करने बाला होगा क्रिया या काम को करने बाला होता है यहाँ पे करता का कार क्या होगा तो किरिया यह काम को करने वाला होगा जैसे उदाड दे के समझते हम राम ने पत्र लिखा सीता ने खाना खाया तो यहाँ पे जो ने कारक चिनना रहा है हमारा इससे हम क्या समझेंगे कि इससे हमें पता लगेगा कि जो हमारा कौन सा कारक हो जाएगा तो इस पे करता कारक हो जाएगा करता का मिस क्या होता है क्रिया को या काम को करने वाला होता है बात करते हैं आपने दूसरे कारक की दूसरा कारक कौन सा पढ़ाता हमने करम कारक हरे डालिए आप सबी लोग करम कारक दूसरा करम कारक इसका विवक्ति चिन क्या होता है तो इसका विवक्ति चिन पढ़ाता हमने को इसका विवक्ति चिन होता है करम कारक को हम देखें कैसी समझेंगे तो क्रिया का फल जिस पर पढ़ता है वो क्या हो जाता है हमारा करम कारक हो जाएगा और दूसरी दर से इसे कैसे पचाल सकते हैं तो क्या लगाकर बाक में कारक पैचान सकते हैं इसमें हमने क्या क्या जाना है करम कारक में हमने जाना है कि इसका विवक्ती चिन्ड होता है वो को होता है और क्रिया का फल जिस पर पढ़ता है वो क्या हो जाता है हमारा करम कारक हो जाएगा और हम क्या लगा कर भी इसकी जो ट्रिक है वो क्या लगा कर भी हम बाके में कारक चिन पैचान सकते हैं कैसे पैचानेंगे जैसे उधारण लखिए आप यहाँ पर जैसे हम लिख सकते हैं क्या सीता ने पत्र पड़ा तो इसमें अगर पैचानेंगे हम कि बताईए करमकारक कौन सा है तो हम पैचान लेंगे क्या पैचान लेंगे सीता ने क्या पड़ा है पत्र को पड़ा है तो पत दूसरा बाक लेते हैं तो हम लिख सकते हैं जैसे राम ने पुस्तक पढ़ी तो राम ने क्या पढ़ी है? हम क्या लगा लगा कैसे पचाल लेंगे? तो राम ने क्या पढ़ी है? पुस्तक पढ़ी है इस प्रकार से हम देख लेंगे कि करम कारक हमारा कैसे पैचान सकते हैं एक तो क्रिया का फाल जिस पर पढ़ता है वो करम कारक होगा और दूसरा हम क्या लागर भी बाकी को पैचान सकते हैं कौन सा हमारा करम कारक हो जाएगा बात करते हैं तीसरे कारक की जो कि है हमारा करड कारक करड कारक इसका चिन गया होता है तो करड कारक का चिन होता है से बात करें हम करड की तो करड का अर्थ होगा साधन यानि क्रिया के संपन होने का संपन होने का साधन बताता है क्रिया के संपन होने का साधन बताएगा तो क्या कहलाएगा हमारा कड कारक कहलाएगा इसका विवक्ति चिन क्या होती है इसकी विवक्ति चिन से होता है अगर उदाड दे के समझते हैं तो कैसे समझेंगे जैसे राम ने रावड को बार्ण से मारा तो रामने रावडुक कैसे मारा है बाण कैसे मारा है तो क्रिया के संपन ओने का साधन क्या है यहाँ पर बाण है किसके द्वारा मारा गया है तो बाण द्वारा मारा गया है इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा करण कारक हो जाएगा अगर हम बात करते हैं अपने तीसरे चौथे कारक की संप्रदान कारक है नार लिए आप सबी लोग चौथा कारक है हमारा संप्रदान कारक संप्रदान कारक का जो विवक्ती चिन है वो क्या होता है तो को या के लिए विवक्ती चिन होता है इसको हम पैचानेंके कैसे तो जो हमारा करता होता है करता के द्वारा क्या गया जाता है किसी दूसरे के लिए कुछ कार किया जाता है या फिर हम बात करें इसको पैचानने के लिए कैसा भाव आएगा बाके में दान देने का भाव आता है तो वहाव आता है तो वहापर कौन सा होगा हमारा संप्रदान कारक हो जाएगा संप्रदान कारक का जो व्युक्ति चिन है वो क्या होता है तो को या के लिए क्या होता है हमारा व्युक्तिजिन हो जाएगा अगर हम बात करें तो करता की दोरा क्या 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 है किसी दूसरे के लिए कारण किया जाता है तो वहाँ पर क्या होगा हमारा संपरदान कारण हो जाएगा बात करें बाके में ट्रक से पेचानने के लिए तो ट्रक की दोरा हम पेचान सकते हैं कि दान देने का भाव आ रहा होगा तो वो हमारा क्या होगा संप्रदान कारक होगा जैसे उदाड में देखते हैं गुरू जी को फल दो गुरू जी को फल दो तो यहाँ पर क्या आ रहा है, किसी दूसरे को दे रहा है, किसी दूसरे के लिए कारक किया जा रहा है, या फिर दान देने का भाव आ रहा है, जैसे दूसरा आ जाएगा, गरीवों को, गरीवों को बस्तर दो, तो यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, दान देने का भाव आ रहा ह बात करते हैं हम संबंध कारक की, पाँचमा कारक है हमारा जो हिंड अलियाप, पाँचमा कारक है हमारा अपादान कारक इसका जो बिवक्ति चिन होता है, वो क्या होता है से इसका बिवक्ति चिन होता है क्या होता विवक्तिचिन तो सेज का क्या होता विवक्तिचिन होता है इसको पैचाने के कैसे तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा अलग होने का भाव हो रहा होगा अलग होने का भाव आ रहा होगा तो वहाँ पर कौन सा कारक होगा हमारा अपादान कारक होगा जैसे उद्राड में देखते हैं कैसे कैसे होगा तो हम लिखते हैं गंगा हिमालय से निकलती है गंगा हिमालय से निकलती है या फिर दूसरा उद्राड देखते हैं क्या देखेंगे पेड से पत्ते गिरते हैं पेड से पत्ते गिरते हैं अब हिमालेस से निगलती है, पेड से पत्ते कैसे अलग हो रहे हैं, यहाँ पर क्या हो रहा है, अलग होने का भाव हो रहा है, यहाँ पर भी पत्ते क्या हो रहा है, पेड से अलग हो रहे हैं, तो हमारा कौन सा कारक हो जाएगा यहाँ पर अपादान कारक हो जाएगा, हमने ज कारक की तो ये किसी ने किसी के साथ में सम्मंद बता रहे होंगे मतलब कैसे समझेंगे हमें तो इसका जो विवक्ति चिन्द होता है वो क्या होता है का की के या ना नी ने ये क्या हो जाएगा हमारा विवक्ति चिन्द या परसरक चिन्द होंगे बात करें में पैचानने की तो एक तो यह क्या अगर बता रहे होंगे सम्मंद बता रहे होंगे यानि ऐसे सब्द जो संग्या या सरम नाम से बाक्य में आए हुए ये दूसरे संग्या या सरवनाम से संबंद बताते हैं यानि जो बाक्य में हमारे संग्या या सरवनाम सब्द दिये होंगे वो बाक्य में आई हुए दूसरे संग्या या सरवनाम सब्दों से क्या संबंद बताते होंगे तो वहाँ पर कौन सा कारक हो जाएगा, सम्मंद कारक हो जाएगा, जैसे राम की पुस्तक, राम की पुस्तक दो, तो किसकी पुस्तक हो जाएगी, राम की पुस्तक हो जाएगी, जैसे राजा का लड़का योगी है, योगी है, तो यहां क्या हो जाएगा, राजा का लड़का ऐसे ही स्रिया की कलम दो तो स्रिया की कलम ये क्या हो रहा है सम्मंद बता रहे हैं एक दूसरे में तो यहाँ पर कौन सा कारक हो जाएगा हमारा सम्मंद कारक हो जाएगा अब हम बात करते हैं अपने सात्वे कारक की जो के है हमारा अधिकर्ड कारक हेरे डाली आप सभी लोग अधिकरण कारक अधिकरण कारक इसका जो चिन होता है विवक्ति चिन वो क्या होता है तो मैं या पर क्या होता है इसका विवक्ति चिन होता है हम इसको पैचाने के कैसे तो इसके पैचाने की ट्रिक है कि क्रिया या काम के होने का इस्थान बताया जाता है यानि कि किसी बाके में क्रिया या काम के होने का क्या बताया जाए? इस्थान बताया जाए तो आपर कौन सा कारक होगा? अधिकरड कारक होगा जैसे आए उदाड में देखते हैं कि आप लिखेंगे राजा गोडे पर बैठा है तो पर बैठा है, क्या पतक्रिया क्या बता जा रहा है इस्थान बता जा रहा है तो राजा कहां पर बैठा है, गोडे पर बैठा है, इसलिए यहां पर कौन सा कारक हो जाएगा अगर हम बात करें वहीं पर दूसरे example की कमरे में पुस्तक रखी है तो पुस्तक कहां पर रखी है? कमरे में रखी है क्रिया का या काम की होने का क्या बताया जा रहा है? इस्थान बताया जा रहा है इसलिए आपे कौन सा कारक हो जाएगा हमारा अधिकरण कारक हो जाएगा बात करते हैं हम इसके बाद आखरी कारक की अपने जो किया है हमारा संबोधन कारक संबोधन कारक प्रयोग में लाया जाता है जब किसी को बुलाया जाता है संबोधित किया जाता है तो उसके लिए हम क्या करते हैं संबोधन कारक अपना है हमारा संबोधन कारक और संबोधन कारक का व्योक्ति चिन क्या होता है तो हमें पता है संबोधन कारक का व्योक्ति चिन नहीं है हमारा हे और अरे इसको पैचानने के लिए हम क्या करेंगे इसको पैचानने के लिए हम देखेंगे कि बाके में क्या हो रहा होगा बुलाने के लिए प्रियोक्त हो रहा होगा बाके में या फिर पुकारने के लिए हो रहा होगा प्रियोक्त बाके में या फिर संबोधन के लिए संबोधन के लिए यानि हम बागी में कैसे पैचाँ नहीं, या तो बुलाने के लिए प्रयोग टो होगा, बागी हमारा या पोकारने के लिए, या फिर संभोधन के लिए, कैसे हो रहा होगा, ये दिखते हैं, जैसे, हमने लिखा जैसे हे राम अच्छा करो तो इसमें क्या आ रहा है हे राम किसलिब हे राम तो क्या बुलाने के लिए प्रियोग में लाया जा रहा है इसलिए आपे कौन से संबोधन होगा तो इसमें संबोधन कारक होगा बात करते हैं हम दूसरे बाकी की बात सुनो इस बाकि में भी किसलिए बुलाई जा रहा है संबोधन के लिए प्रयोक्त हो रहा है इसलिए आपर कौन सा कारक हो जाएगा तो यहाँ पर भी हमारा संबोधन कारक हो जाएगा इस प्रकार हमने कारकों को जाना बिस्तरत रूप से कि करता कारक कौन सा होता है, करम कारक कौन सा होता है और उसका विवक्ति चिन क्या है, करड कारक का विवक्ति चिन क्या है और उसके बाद हमने जाना संपरदान कारक है, उसका विवक्ति चिन क्या होता है उसके बाद हमने जाना कि अपादान कारक किसलिए प्रयोग मिलाया जाता है उसके बाद हमने जो पढ़ा है वो संबंद कारक पढ़ा संबंद कारक के बाद हमने जाना अधिकरड कारक क्या होता है और अधिकराड कारक के बाद में हमने किया जाना है संपोधन कारक क्या होता है तो ये थी कारक विवक्ति परसरक की चिंद की क्लास बताया है क्लास कैसी लगी आपको इसके में कुछ बाके हैं जो मैं करा देता हूँ और जो कारक चिन है ये बहुत ही मैथपूर्ट रहते हैं किसलिए रहते हैं तो मैंने बताया आप क्लास से पहले कि जो हमारे समास होते हैं उनको करने के लिए ये बहुत ही helpful होंगे और इसके बाद जो हम पढ़ते हैं बाग की सुद्धी सुद्धी का आप ये समझ़ लिए कि बाग की सुद्धी सुद्धी का एक नम्मर का कुष्ण आपका आना ही आना है तो उसके लिए भी बहुत ही यादा इंपूटेंट रहते हैं ये कारक चिन हम बात करते हैं कुछ बाकी हैं हमारे तो उसमें आपको पैचानना है कि इसमें कौन सा कारक होगा पहले की बात करते हैं सोहन किताब पढ़ता है सोहन किताब पढ़ता है बताईएगा इसमें कौन सा कारक्चिन चुपा है कौन सा कारक्चिन होगा तो सोहन किताब पढ़ता है करता द्वारक क्या हो रहा है जो कार है वो करता द्वारक किया जा रहा है सोन के द्वारक क्या है किताब पढ़ी जा रही है या सोन ने किताब पढ़ी है तो इसमें कौन सा कारक हो जाएगा तो इसमें करता कारक हो जाएगा करता कारक और करता कारक का चिन क्या होता है ब्योक्ति चिन क्या होता है तो करता ने ठीक है इसका ब्योक्ति चिन होगा दूसरा बाग की पढ़ते हैं हम राजिंद्र ने पत्र लिखा तो राजिंदर ने क्या गया है पत्र लिखा है या पर नेक कारक चिन हमें पहले से ही दिखाई दी रहा है इसलिए आपर कौन सा कारक हो जाएगा तो करता कारक हो जाएगा बात करते हैं तीसरे अपने बाकी की कलम से करांती होती है कलम से करांती होती है बताईएगा इसमें कौन सा कारक चिन होगा कलम से तो यह किसमें आता है से विवक्ति चिन किसका है हमारा करण का होता है करण का क्या क्या होता है से और के द्वारा विवक्ति चिन होता है तो इसमें कलम के द्वारा करांती होती है या पर हम कहाते हैं करम से करांतिय होती है इसलिए आपर कौन सा कारक हो जाएगा तो यहाँ पर करण कारक हो जाएगा इसके बात करते हैं भूके के लिए रोटी लाओ लिखिए आप लोग भूके के लिए रोटी लाओ बताइए इसमें कौन सा कारक होगा के लिए किस लिए प्रयोगम लाए जाता है के लिए बताइए गा संपरदान को के लिए तो यहापर कौन से कारक हो जाएगा हमारा संपरदान कारक हो जाएगा और इसमें हम क्या देख सकते हैं तो इसमें लिए उपहार लाय हैं, लाय हैं, मेरे लिए, तो संपर्दान को के लिए, यहां पे भी कौन सा कारक हो जाएगा, संपर्दान कारक हो जाएगा, और इसमें एक पैचानने की ट्रिक और बताई थी, हमने क्या बताई थी? कि कोई भी क्या रहा हूँ बस्तू का मतलब दान देने का बाव आ रहा होगा बाके में तो यहां पर भी क्या रहा है दान देने का बाव आ रहा है उपार लाए कुछ ले के आए दूसरे के लिए कारगिया जा रहा है इसलिए आपे कौन सा कारक हो जाएगा तो आपे संपरदान कारक हो जाएगा बात करते हैं गंगा हिमाले से निकलती है बताईएगा इसमें कौन सा कारक चिन होगा गंगा हिमाले से निकलती है तो गंगा हिमाले से कैसे हो रही है अलग हो रही है मतलब अलग होने का बाओ आ रहा है इसमें तो इसमें कौन सा कारक हो जाएगा बताएगा आप लो अपादान कारक इसमें हो जाएगा अपादान कारक मिस से अलग होने का बाओ आ रहा हो अगला देखते हैं सेना के जवान आ रहे हैं बताएगा कौन सा कारक होगा तो हमने पढ़ा था सेना की जवान, राजा का लड़का सीता की पुस्तक, राम की किताब क्या हो जाएगा इनमें सम्मंद कारक हो जाएगा इसलिए आपे कौन सा कारक होगा हमारा सम्मंद कारक हो जाता है अगला पढ़ते हैं महल में दीपक जल रहा है इसमें कौन सा कारक होगा महल में दीपक जल रहा है मैं क्रिया के होने का इस्थान बताया जा रहा है और जिस बाके में क्रिया के होने का इस्थान बताया जा रहा है वहाँ पर कौन सा कारक होता है तो अधिकरड कारक होता है अधिकरड कारक इसमें क् क्रिया के होने का इस्तान बताया जा रहा है अगला बताईए आप लोग अगला लिखिए तुम्हारे घर पर चोहए तुम्हारे गर पर चोहए इसमें कौन सा कारक होगा तुम्हारे घर पर इसमें भी क्या हो रहा है कि यहां के होने का इस्तान बता है जा रहा है इसलिए यहां पर कौन सा कारक हो जाएगा यहां पर अधिक करण कारक हो जाएगा अगला बताईएगा अगला बताईए पेड से पत्ते गिरते हैं इसमें कौन सा कारक होगा तो इसमें अभी क्या हो रहा है, पेड़ से पत्ते कैसे हो रहे हैं, अलग होने का बाव आ रहा है तो यहाँ पर कौन सा कारक हो जाएगा, अपादान कारक हो जाएगा क्याँ सा कारक हो जाएगा, अपादान कारक हो जाएगा तो बताइएगा आज की class कैसी लगी आपको और कोई भी query होती है आपकी या फिर आपको pdf चाहिए हो तो आप नीचे description link में जाके देख सकते हैं उस पर नमर दिया हुआ है उस नमर पर whatsapp कर सकते हैं और कुछ भी pdf अगर चाहिए हो और फिर टेलीग्राम का link चाहिए हो तो वहाँ भाटसप पर आकर आप message छोड़ दीजिए वहाँ पर आपको जोन करा दिये जाएगा और आपकी सारी विश्तित class हैं कल से start होने जा रही है तो आप लगे रही है पढ़ते रही है और देखते रही है मिलते हैं तब तक अगली class में तब तक के लिए जैहिंस आती हो जैहिंद